तुम्हे वो मातास्चा पिता तुम्हे वो तुम्हे वो बंदूस्चा सका तुम्हे वो विद्याद्रेविणम तुम्हे वो तुम्हे वो सर्वमम्म देवदेवा सर्वमंगल मांगले सीवे सरवार्थ साधी के सरणिया त्रेंबिके गवरी नाराणी नमोस्तुते आज मैं सेर करने वाली हूँ आपके साथ अपना डेली व्लोग तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना डेली व्लोग हेलो फ्रेंड्स गुड मॉनिंग कैसे हो आप सब लोग प्लीज कोमेंट्स करके जरूर बताना आई होप आप सब बहुत अच्छे होगे और मैं भी बहुत अच्छे से हूँ तो फ्रेंड्स आज मैं स्टार्ट कर रही हूँ अपना डेली व्लोग आप लोग के साथ तो अभी बज़े हैं सुबह के साथ मैं अज हस्बन को आफिस भी नहीं जाना था इसलिए मैं टोटली रिलैक्स थी वरना जल्दी उठकर और पूजा पाट करके उनका टिफिन बना तो सबसे पहले अभी मैं क्या करूंगी अपने घर को थोड़ा सा ठीक करूंगी बिस्तर वगरा और डस्टिंग वगरा करनी है फिर काफी दिन से मसीन नहीं लगाई है मैंने कपड़े नहीं दूले और कपड़े काफी कठा होगा है तो थोड़ी सी मैं लगाऊंगी मसीन अब दूलते रहते हैं और उसके बाद मैं अपना सावर लेने के बाद मातारानी की पूजा करूंगी और मातारानी की पूजा करने के बाद फिर मैं लोगी चायनास्ता और चायनास्ता लेने के बाद फिर मैं बनाऊंगी अपना दोपहर का लंच देखते हैं अज लंच में क्या बनाते हैं हाजबेंड चुटी पर हैं और बेटी जो है वो अपने कॉलेज गई हुई है तो अभी कुछ डिसाइड नहीं हुआ कि लंच में क्या वनना है बड़ जो भी बनाऊंगी वो मैं आपके साथ सेर करूंगी तो सबसे पहले स्टार्ट करूंगी मैं अपने बेड चादर का यहाली चादर में बिछा रही हूं और यह मुझे बहुत प्यारी लगती है इस पर टेड़ी वगारा बने हुए है तो बेटी वगारा भी लेड जाती है तो मुझे अच्छा लगता है टेड़ी विचाना और उसी के मैचिंग मैंने कुछन कवर और पीलो लगाई है जहां पर अभी मैं खंगालूंगी पानी से और उसके बास ड्रायर मारूंगी सुखाऊंगी और यह लगा दिया मैंने बटन और इधर वाले जिसमें कप्टे दूलते हैं इसमें पानी थोड़ा से मटमेला बचा था बट सर्फ बहुत ज़्यादा थी बहुत ज़्यादा करने तो अभी मैं बेट के पास की डिस्टिंग करूंगी बेट की डिस्टिंग करूंगी इसका कलर थोड़ा डार्क है ना हमारे बेट का तो उस पर डिस्ट जो बहुत ज़्यादा पता चलती है और डिस्टिंग तो वैसे भी रोज सारी चीज़ों की एक बार करनी जरूर चाहिए गर्मी हो यह जाड़ा हो डस्ट हमेशा बहुत ज्यादा मौजूद रहती घर में और मेरे इस बेट पर बहुत ज्यादा पता चलती है तो अभी मैं पूरे घर में सारे समानों की एक बार डस्टिंग करूंगी सुखे कपड़े से उसके बाद फिर मैं गीले कपड़े से डिस्टिंग करती हूं और पूरे बेट को क्लीन करती हूं मैं सब चारों तरफ से पोशती हूं एक चीज उसका ताकि जो है बिल्कुल भी डेस्ट उस पर दिखाई ना देए यह दिखे नीचे अभी नहीं पोचा था तो आपको डेस्ट दिख रहे थी जबकि रोज मैं की तरफ तो तीवी सेक्शन के नीचे हमारी डॉर रखी हूए इस पर भी बहुत डेस्ट हो जाती है तो इसको पोचते हैं इसको भी मैं क्लीन करूंगी डॉर पर मैंने लाइट कलर का रणर बिच्छा रखा है उसी को पर सारा सामन रखा है ताकि जो है डॉर को रोज पोच कि वो हमारे साथ अभी अपरेल में नहीं रही तो आज बहुत ज़्यादा डीप क्लीनिंग नहीं करने वाली हूँ मैं क्योंकि बेटी घर पर है नहीं और जो है हाउस हेल पर वो आज की है सफाई के लिए और भी कई काम निप्टाने हैं आज तो आज जो है मैं वो डीप क् कि बस हलका हलका साही डस्टिंग मारूंगी मेरे ट्राइप भी खराव है इस वज़े से मुझे कैमरा हाथ में लेकर करना पड़ता है तो मैं जो है वो अपनों को ठीक से प्रोपर दिखाने पाती है और वैसे भी अब दीपावली की डीप क्लीनिंग होनी है ना इस वज़े कि अब थोड़ा साथ आवाइड भी करती हूं क्योंकि मुझे डर लगा रहता है कि कहीं यह मुझसे हाथ लगके गिर ना जाए तो मैं टीवी को बहुत हलके हलके हाथों से साफ करती है बहुत हलके हाथों से और यह मेरे हस्बेंड ना क्लीप देखो कपलो की कहीं भी लगा पढ़े हुए हैं उनकी चादरों को भी जिनको चेंज करनी है उनको मैं जारती जरूर हो जारने के बाद मैं उनकी बेडिंग प्रॉपर कर देती हूं और फिर सारे अंदिवान वगरा को मैं इस तरह पोचती हूं प्रॉपरली आप समझ लोग बड़े जो भी आइटम है उनक एक जहलक मेरे घर के हरे भरे पोधों से मिली है हमारे प्लांट से अभी तक आप लोगों ने हमारे प्लांट नहीं देखे हैं उनसे नहीं मिलवाया किसी व्लोग में मिलवाओंगी जरूर आप लोगों को और फ्रेंड यहां पर यह देखिए मैंने ड्रायर हो जाने के पर नहीं फैला हैं क्योंकि और और बहुत सारे धुलने वाले हैं तो फिलाले बड़े-बड़े कपड़े थे इन्हें मैंने यहां जो आंगर में डोरिया बांद रखे उन पर फैला दिया है बाकी कपड़े स्टेंड पर फैला दूगी और कपड़ों के बाद बारी आई है प प्लांट को मैं ऊपर-ऊपर से थोड़ा सा जरूर रोज नहला देती हूं हलका सा पानी छिड़क डेती हूं तीसरे चोते मैं प्रॉपर इनको जहै चालवर देती हूं पाइप लगा कर बट ऐसे मैं इनको हफले हांतों से नहला देती हूं ताकि इनके उपर की जो डेस्ट वगरा है वो निकल जाए और फिर पानी देती हूं प्लांट्स को इनको रोज पानी की बहुत ज़्यादा जरुद्ध होती हैं मेरी मिट्टी में वसे भी थोड़ा सा बालू मिली हुए इसलिए और ज़्यादा जल्दी सो मैंने अपनी मतरानी की पूजा की और रोज सबसती के अध्याय का पार्ट करती है और उसके बाद मैं आ गई हलका सा तयार होने के लिए अब अपने फेस पे हलका सा अप्लाई करूंगी बिल्कुल जरह सा इसको लोंगे मैं बिल्कूल जरह सा और इसको हलकी सी कोल्ड क्रीम के साथ apply करूंगी मैं हलकी सी बोरो प्लस ली है मैंने बिलकुल जरह सी और ये देखी इस के साथ मिला कर मैं face ड्राइथा न तो इस वज़े से cold cream ले ली है जरह सी और उसमें मिला कर मैं हलका सापने face पर इसको apply करूंगी वैसे मैं normal makeup में घर में foundation वगरा नहीं लगाती हूं कही लगा ले रहे हैं और आब अप्लाई करूंगी यह लिप्स्टिक बहुत इस मूँच चलती है बहुत बढ़ी अप्रस इसका लगाने में हलका सब पिंक कलर है पिंग प्याजी सब मिक्स कलर है मुझे बहुत अच्छा लगता है तो अब में इसे अपने लिफ्स पर हलकी अप् पालर ने जा पाई, कटवाने पाई उन्हें, और अब कंगी के बाद मैं लगा रही हUNG अपनी मांग में सिन्दूर, और हर स्वाग निस्त्री को इस नान के बाद सिन्दूर जरूर लगाना चाहिए, और अब मैं आ गई हूँ अपने कीचन में, only petite चड़ादी है अद्रक वाली चाय खूब धेर सारी अद्रक डाली है मैंने चाय में और काली मिर्च भी डाली है और खाल आ चुकी है चाय में और उधर मैंने अपने ले बिस्किट और दाल मोट निकाल लिये हैं तोड़ा सा नास्ता करूँगी खाली चाय नहीं पीनी चाहिए और भूग भी लग रही है तो ये चानली है मैंने अपनी चाए अपने कप में और हाँ लीजे आप लोग भी चाए पीजिए हमारे साथ चलिए लीजे आप लोग भी चाए पी लीजे तो फ्रेंग्स ये देखे चाए बनकर मेरी रेडी है और ये बिस्किट लिए है मैंने मू तो चलिए अब भी हमारे साथ चाय पेज़ें चाय नस्ता हो जाने के बाद मैंने कर लिए लंच की तयारी मुझे लंच बनाना है तो इसके लिए देखे मैंने सब्जियां काटके रख लिए आज मैं आलू बैंगन की सब्जी बनाने वाली हूं यह अलू बैंगन सब्जी और तमाटर काटलिया है हरी मिर्च काटली प्याज काटलिया और दाल को पहले से सोग करके रख दिया था आज तुवर दाल बनने वाली है पीली राल जी से बोलते है रहर की दाल और यह चावल किसम मैंने सोग करके रख दिया था और तैयारिया मितलब हो गई थी और अटे का दो भी जो है मैंने लगा कर रख दिया चलिए स्टार्ट करते हैं लंच प्रिपेर करने दाल चड़ा दिया है दूलकर और अब मैं इसमें हल्दी पाउडर डालूँगी आज मैं सिंपल डाल बनाने वाली हूं बिना मसाली की बिल्कुल हल्की से हल्दी डालूँगी और हल्का से बिल्कुल जा रहा था रेड चिली पाउडर है कराई है यह मैं लगा देख हूं कुकर के लिए चलिए डाल का सारा कुछ पढ़ चुका है इसमें सीटी लगेगी और टतर मैं जो है अपनी सब्जी बना लेते हूं सब्जी में कडाही में ही बना देवारी हूं और इसके दॉंके रिए मैं दालूंगे त सर्सूं का तेल कर लें मैं ले राज लेली और यह है थोड़ी से हिंग क्योंकि बेंगन के सब्जी हो औरature हो बना हो अग्षा जू झूँ ओझगा उरतिंगे this बाक्तिंगे टर्के लगाने के बाद ये टर्के लगाने के बाद ये ग्रीन चिली गात कर दग्टी तो और उसकी पेड़ यह कुकरतर दाल और यह मैंने ताइका लगा दिया है, सब्जी का बगाल लगा दिया है और हल्का सा प्याज होती है, अब मैं त्लेन को हल्का सा जो टेज कर लेती है और जैसे हमारा इस प्याज होता है ना वैसी मैं इसमें सल्पासा था मशादी ने और यह चावल अभी हमारा सोक हो रहा है चावल इतनी देर सोको ना उतना बढ़िया रहता है तो यह देखिए हमारा बगार अब भार हमारा प्याद घुर्टनिट ग्राउन हो चला है अब मैं इसमें एड़ कर दूँगी यह दिखिए यह वाले मसाले मैं एड़ करते हूं यह असोग का सबजी मसाला है और इस मसाले का तेस्ट जो है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है तो एक्स्ट्र कोई भी मसाला आड़ नहीं करने वाली हूं क्योंकि आज मैं बहुत सिं कि आली डाल दूँगी आज बहुत ज्यादा मसाला नहीं लगांगी में सब्सक्राइब में तो सबसे पहले तो आलू को थोड़ी देर प्राई कर लेते आलू जितना अच्छे सब्राई होंगे ना सब्सक्राइब है और सास में ही ना असमें नमक एट कर दूँगे शाड़ और सुखी रेज चिली और ग्रीन चिली लगाई है तो यह मिर्च पाउडर है ना वुन में फोड़ा सा एट करूँ इसमें अगर अगर आप कलर लाना चाहते हैं तो मैं बाद में भी ठोड़ देती हूं बाद में भी कलर पकड़ लेता तो हल्का सा थोड़ देंगे अगर अलो ने यह देखे अल जो है वो छोड़ दिया तेल जो है थोड़ दिया है अब इसमें यह बैंडलन जो है वो एक्टर जैए हूं मैं यह दो तमाटर का अच्छे रखती थी इन तमाटर की अब यह फुकर में आ गई है सीपी और सब्जी को ना मैं ऐसा ही चला कर बन कर दूंगे इसमें पानी नहीं डालू रही यह बिल्कुल हल्का सा बाल रखती है अब मैं इसको एज़ित पकने के लिए बंद कर दूंगी सब्जी को और सीटी आ चुकी कुकर में और जब तक सब्जी तयार होती है मेरी ना तब तक मैं कुछ और काम कर लेती हूं भी कुछ मसीन से कपड़े जो थे वो और फैलाने थे तो मैं वो कर लेती हूं अब तक दाल हमारी बंगर तयार हो गई है सब्जी भी बन चुकी है और यह कुकर में चड़ा दिया है यह देखें एक उकर में चावल चड़ा दिया है मैंने तो इस तरब चावल हो रहा है और तब तक चलिए मैं रोटिया से क्लेख लेखें क्वक्ट क्वक्ट पर नब लगज सारय को टू झेंरें झाल क doit तो फ्रेंड लिए लीजे ठाली तयार हो गई है यह सिंपल सा खाना बनाने वाली हूं तो यह आलू वैंगन की सब्जी और बहुत बढ़ी आया है बहुत सूखी नहीं बनाई हूं हलके से रशे के साथ बनाई हूं मतलब लूट पुटी जिसे बोलते हैं और यह रोटियां य तो चलिए स्टार्ट करते हैं, भूख बहुत जोर लगी है क्योंकि बहुत लेट हो चुका था खाना बना मेरा और ये पानी भी इसाथ में, बहुत लेट हो चुका था खाना बना फ्रेंड तो भूख बहुत जोरों की लग गई और इन सब को मैंने खिला दिया था, husband खा चुकेते बेटी तो आएगी तब खाएगी और जब मैंने अपनी थाली लगाई तो मैंने सोचा क्यों ना आपको भी invite करूँ तो चलिए आप भी मेरे साथ खाना खा लीजी लीजे friend आप सब लोग भी खाना खाईए मेरे साथ आईए और खाने का टेस्ट लीजे और बताइएगा मेरा सिंपल सा खाना आपको कैसा लगा friends ये था मेरा आज का डेली ब्लॉग जो की morning से लेकर मैंने दोपहर के लंचिता का रूटीन आपके साथ सेहर किया तो कैसा लगा है आपको ब्लॉग तो प्लीज कोमेंट करके जरूर बताएगा मुझे तो जो मेरे चैनल पर नाए आए हैं वो प्लीज मेरे चैनल को कर ले सब्सक्राइब ताकि आने वाली हर न्यू वीडियो की notification आप तक पहुंसती रहे सब्सक्राइब करना ना भूलें लाइक करना ना भूलें और कोमेंट करना भी मत बूलें तो चलिए मिलते हैं और एक अगले इंट्रस्टिंग व्लॉग के साथ और तब तक की लिए बाइबार प्रेंट अरे वाहाँ सही पकड़ेंगी ता जी दिखाओ दिखाओ जल्दी सब्सक्राइब करेंगी तो चलिए अब पीते हैं चाय सबसे पहले उसके बाद बनाते हैं लंच अब मेरे सारा काम जो है वह नीपड़ चुका है अब मैं स्कून से चायती हूंगा उसके बास सीदे सीदे में हाइदे या सही पकड़े हैं